रिशी कपूर और क्यारके हमेशा से ही अपने ट्विट के लिए चर्चा में बने रहते हैं और हाल ही में पाँच राज्यों के विदान सबा के नतीजे आए हैं ऐसे में ये दोनों बिना कुछ कहे कैसे चुप रह पाते आपको बता दें कि रिशी कपूर और क्यारके ने अपने ट्विट बम से सभी राजनितिक पार्टियों पर निशाना साधा है पंजाब में आमादमी पार्टि की हार पर रिशी कपूर ने चुठकी लेते वे कहा कि अब समझाया कि अर्विन केजरिवाल ने अपना बलड प्रेशर क्यों चेक करवाया था वही क्यारके ने कहा कि केजरिवाल की खुद ही महला क्लिनिक में भरती होने की नौबत आ गई है क्यारके ने यूपी चुनाओ के नतीजों पर कहा ना चली साइकल, ना उड़ी धूल, ठक गया हाती और खिल गया फूल साथ ही यूपी के लोगों को मुर्क और अनपड़ भी कहा जो 70 साल से हर 5 साल में सरकार बदल रहे हैं